Hello friends, welcome back to my channel Divya's Academy. और आज हम करेंगे सिक्स्थ चैप्टर सदाचारः। सदाचारः का मतलब होता है अच्छा व्यवहार। तो चलिए पहले हम इसके शब्दार्थ देख लेते हैं। रिपुः शत्रु एनिमी, उद्यमः परिश्रम हार्ड वर्क, शरीरस्थः शरीर में स्थित एग्जिस्टिंग इन द बॉडी, अवसीदति दुखी होता है बिकम सॉरो, श्वः आने वाला कल टुमारो, कुर्वीत करना चाहिए शुड डू, पूर्वहीन दोपहर से पहले in the afternoon sorry in the forenoon, आपराहिकम दोपहर के बाद करने योग्य कार्य work to be done in the afternoon, अनृतम झूठ लाई, सनान सनातनः सदा से चल चला आ रहा हो एटर्नल, स्यात् हो शुड बी, औदार्यम उदारता जिनोर जिनिरोसिटी, ऋजुता सरलता सिंप्लिसिटी, मृदुता कोमलता सॉफ्टनेस, कौटिल्यम कुटिलता टेढ़ापन विक्डनेस, सेवेत सेवा करना चाहिए शुड सर्व, परिवर्जयत बचना चाहिए शुड अवॉइड, वाचा वाणी से by speech. So now let's start the chapter. आलस्यम ही मनुष्याणाम शरीरस्थे महान रिपुः, यानी आलस्य है जो लेजीनेस है वही जो एक इंसान है उसका सबसे बड़ा एनिमी है, सबसे बड़ा उसका शत्रु है जो उसके बॉडी में ही होता है। नास्तु दस मस्सो मस्मो बंधु कृत्वा यम न विसदति। और जो परिश्रम है वही इंसान का सबसे बड़ा भाई होता है और परिश्रम को करने वाला कभी दुखी नहीं रहता है। श्वः कार्यमद्य कुर्वीत पूर्वहीन चापारहिकम, यानी कि जो का, काम आप कल करने वाले हैं उससे आप आज ही कर लीजिए और जो काम आप दोपहर से पहले दोपहर के बाद करने वाले हैं उसे दोपहर के पहले ही कर लीजिए। न ही प्रतीक्षते मृत्युः कृतमस्य न वा कृतम।
जो आपका डेथ है, जो आपका मृत्यु है, वो ये नहीं देख के आता कि आपने अपना काम पूरा किया है कि नहीं किया है। सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात न ब्रूयात सत्यम प्रियम। मतलब हमें सच और हमेशा प्रिय ही बोलना चाहिए, सत्य और हमेशा मीठी वाणी ही बोलनी चाहिए। हमें कभी भी ऐसा नहीं बोलना चाहिए जो सत्य तो हो, परंतु वो अगर अप्रिय हो मतलब वो ज़्यादा प्यारी ना हो, भले उसमें सत्यता हो। प्रियम च नानृतम ब्रूयात एषा धर्म सनातनः। जो हमें ऐसी भी बात नहीं करनी चाहिए जो भले प्रिय हो, पर वो झूठी हो। और यही सनातन धर्म है। सर्वदा व्यवहारे स्यात् औदार्यं सत्यता तथा ऋजुता मृदुता ऋजुता मृदुता चापि कौटिल्यम न कदाचन। हमारा जो व्यवहार है, उसमें हमेशा उदारता, कोमलता और सरलता होना चाहिए, उस होना चाहिए। हमारे व्यवहार में कभी भी कुटिलता नहीं होनी चाहिए मतलब लोगों को नीचा दिखाने की भावना नहीं होनी चाहिए। श्रेष्ठ जनम गुरुम चापि मातरम पितरम तथा मनसा कर्मणा वाचा सेवेत सततम सदा। यानी जो श्रेष्ठ लोग हैं, जैसे कि गुरु माता पिता हमें उनका मन से, कर्म से वाणी से हमें उनका सेवा करना चाहिए। जो भी श्रेष्ठ लोग होते हैं, जो बड़े लोग होते हैं। मित्रेण कलहम कृत्वा न कदापि सुखी जनः। जो अपने मित्रों की बात नहीं मानता है, वो कभी भी सुखी नहीं रह सकता है। इति ज्ञात्वा ज्ञात्वा प्रयासेन तदेव परिवर्जयत। और इसे ही याद रखते हुए हमें कभी भी अपने मित्रों से लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए और उनकी बात माननी चाहिए। तो ये था आज का हमारा चैप्टर सदाचार। आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। Thank you and bye bye.